इस समय मैं सदर अनुमंडल कार्यालय चाईबासा पश्चिम सिंहभूम झारखंड में उपस्थित हूँ। यहाँ खाद्य सुरक्षा जन अधिकार मंच के बैनर तले पश्चिम सिंहभूम जिले के विभिन्न प्रखंडों के सैकड़ों राशन कार्डधारियों ने जिला स्तर पर जन वितरण प्रणाली में हो रहे कालाबाजारी के विरोध में धरना दिया है। धरना में सदर टोंटो खूंटपानी, तात नगर, चक्रधरपुर, सोनवा, हाटगमरिया, कुमारडुंगी, मनोहरपुर समेत अन्य प्रखंडों के राशन कार्ड धारी शामिल हुए हैं। कार्डधारियों ने कहा कि गरीबों के निवाले पर डाका डाला जा रहा है, राशन की कालाबाजारी हो रही है, वहीं प्रशासन उदासीन बना हुआ है। उनके पिता हृदय रोग से पीड़ित हैं। वे तीन बहनें हैं, ट्यूशन लेती हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रही हैं।
मैंने लाल कार्ड के लिए अप्लाई किया था, लेकिन मेरा लाल कार्ड नहीं बना। आ, उसके बदले में ग्रीन कार्ड मेरा बन गया है। पहले पहले तो मुझे तीन महीना मिला, उसके बाद एक महीना छूट गया, फिर दूसरे दूस, उसके बाद वाला महीना मिला, फिर छोड़ दिया गया एक महीना, फिर दूसरी बार फिर दूसरी महीना में मिला, फिर उसके बाद से तो बंद ही हो गया। ग्रीन कार्ड के नाम पे मुझे ये कॉपी दिया गया है, जिसमें मेरा ये कार्ड नाम में अनुराधा केराई है, पिता का नाम सोमा केराई है और कार्ड संख्या मुझे इतना दिया है और मुझे एक यूनिट चावल दिया जाता है।
आक्रोशित राशन कार्ड धारियों ने जिला आपूर्ति पदाधिकारी व मार्केटिंग ऑफिसर का पुतला दहन किया। राशन कार्ड धारियों ने कहा कि पिछले दो साल से राशन में व्यापक कटौती की जा रही है, जबकि रजिस्टर पर पूरी मात्रा लिखी जाती है। कई महीने डीलर ने राशन वितरण नहीं किया है, जबकि पंचिंग करवा लिया जाता है। कई कार्डधारियों को पंचिंग के बाद रसीद नहीं दिया जाता है। कई वंचित परिवारों का राशन कार्ड डिलीट कर दिया गया है।
में चलता है। हमको गरीबों को ये बात सोचना है कि गरीबों को कुछ राशन देके हम मुक्त नहीं मुक्त नहीं हो जाएंगे। हमें।
राशन वितरण जो है वो एक बहुत बड़ा प्रोसेस है। हमारे ज़िले में हम लोग प्रति माह नहीं भी तो साढ़े बारह लाख लोग को लाल कार्ड और पीले कार्ड के तहत राशन पहुंचाते हैं और उसके अलावा अब एक लाख के लगभग ग्रीन कार्ड हो गए हैं, जिसको हम लोग हर महीने राशन पहुंचाते हैं। और कोरोना जैसे विषम परिस्थिति में भी लोगों तक सही राशन पहुंचा है और डबल राशन पहुंचा। उस समय तो सरकार के नियम के तहत मुफ्त वाला पाँच किलो और प्लस पहले से जो उनका हक था वो मिला है। बीच में थोड़ा सा दिक्कत हुआ था क्योंकि ऑनलाइन और ऑफलाइन के माध्यम से डीलर भी जो है वो उतना पढ़ा लिखा हमारे ज़िले में नहीं है और प्लस नेटवर्क का प्रॉब्लम भी इस ज़िले में कुछ ज़्यादा ही है, बहुत दूर दराज के इलाके हैं, तो डीलर लोग जो है ऑनलाइन नहीं कर पा रहे थे और उस उसके तहत कुछ राशन कटा, उसके अलावा कुछ राशन का समन्वय किया गया, उसके अलावा फिर क्या हुआ कि कुछ डीलरों ने गलती भी की, जिसके तहत हमने तेरह डीलरों को रद्द किया, जिन पे कार्रवाई करते हुए तेरह जिन जो दोषी पाए गए उस विषमता का। तो अब जो है काफ़ी हद तक जिला प्रशासन द्वारा दो महीने से चावल दिवस मनाया जा रहा है, जिसके तहत हर अगर किसी को किसी को शिकायत है तो उसी माह जाकर पंद्रह पच्चीस तारीख को वहाँ मजिस्ट्रेट की भी तैनाती रहती है, उनको बता सकता है और अपना पूर्ण मात्रा में चावल ले सकता है। आजकल तो वेइंग मशीन भी आ गई है कि मशीन से जोड़ने जोड़कर ही प्रिंट निकलेगा, अगर डीलर थोड़ा भी चाह के भी उसमें कम नहीं दे सकता है।
धरना के अंत में एक प्रतिनिधि मंडल द्वारा उपायुक्त अनन्या मित्तल को मांग पत्र सौंपा जाना था, लेकिन उपायुक्त की अनुपस्थिति में संबंधित पदाधिकारी को मांग पत्र सौंपा गया, जिसमें कहा गया कि जिला में राशन कटौती पर पूर्ण रोक लगे, शिकायत पर त्वरित कार्यवाही एवं मुआवजा सहित बकाया राशन मिले, दोषी डीलरों पर प्राथमिकी दर्ज कर लाइसेंस रद्द हो, जिन परिवारों का राशन कार्ड डिलीट किया गया उन्हें तुरंत नया कार्ड व बकाया राशन मिले, कार्डधारी और ग्राम सभा को जानकारी दिए बिना राशन कार्ड डिलीट न हो, कई कार्डधारियों को कॉपी में दर्ज कर राशन दिया जाता है, उन्हें कार्ड छपवा कर दिया जाए।